Hello everybody, I welcome all of you on my YouTube channel. और यहाँ पे मैं मेंस आंसर राइटिंग के जो रोज़ छः से आठ क्वेश्चंस लेके आता हूँ, तो यहाँ पे मैं स्टैटिक से भी रहेंगे और the Hindu and Indian Express से भी रहेंगे। तो पहला सवाल, भारतीय नेताओं ने भारतीयों को राजनीतिक और आर्थिक रूप से सशक्त बनाने में भारत सरकार अधिनियम 1935 की अक्षमता का विरोध किया, लेकिन फिर भी इसे आजमाया। सो इसको स्पष्ट कीजिए। अगला सवाल, भारतीयों के लिए द्वितीय विश्व युद्ध ने उपनिवेशवाद विरोधी आंदोलन और जनसंघर्ष की राजनीति को पुनर्जीवित करने का अवसर प्रदान किया, लेकिन इस तरह के अवसरवाद के खिलाफ फैसला किया। सो द्वितीय विश्व युद्ध के फैलने पर राष्ट्रवादी प्रतिक्रिया की विवेचना कीजिए। अगला सवाल, समग्र शिक्षा अभियान S S A two point zero को शिक्षा के लिए सतत विकास विकास लक्ष्य एस डी जी फोर और एन ई पी की सिफारिशों के साथ संरेखित करके नया रूप दिया गया है, जो एक समान वातावरण में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा पर ध्यान केंद्रित करेगा। सो इसकी व्याख्या कीजिए। अगला सवाल, सोशल स्टॉक एक्सचेंज की अवधारणा और नागरिक समाज पर इसके प्रभाव की व्याख्या कीजिए। इस उपन्यास अवधारणा को भारत में सफल बनाने के लिए ध्यान में रखे जाने वाले कारकों का आकलन कीजिए। अगला सवाल, वी शेड रिकवरी क्या होता है? क्या सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी के आंकड़ों में अच्छी खबरें भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए वी आकार की रिकवरी का अनुमान लगाती हैं? समालोचनात्मक जांच कीजिए। भारत में कोविड नाइन्टीन रोगियों के लिए उपचार के लिए एंटीबॉडी के दायरे का परीक्षण कीजिए। साथ ही कोविड नाइन्टीन के अलावा अन्य बीमारियों के इलाज के लिए इसकी क्षमता के बारे में भी जानें। और आखिरी सवाल आपका एथिक्स से, खुशी का सबसे सरल रूप है कृतज्ञता। सो इस उद्धरण को आपके लिए क्या अर्थ है, इसकी व्याख्या कीजिए। So thank you so much. Like and subscribe my YouTube channel, and it's my humble request, forward my YouTube videos and my channel as much as you can, and if you have any questions or any query you can ask me in the comment section, I will answer them.